नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SANATAN LOK पर। दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं मेहंदीपुर बालाजी मंदिर की स्थापना की कथा और मंदिर से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियां। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाले सभी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मेहंदीपुर बालाजी मंदिर राजस्थान राज्य के दौसा जिले में स्थित हनुमान जी का एक प्रसिद्ध मंदिर है। इस मंदिर की स्थापना की पौराणिक कथा इस प्रकार है। लगभग एक हजार साल पहले इस स्थान के समीप ही गणेशपुरी नामक ब्राह्मण रहते थे। एक बार जब रात को वो सो रहे थे तो उन्हें स्वप्न में तीन देव प्रतिमाएं दिखाई दी और वो नींद में ही उठकर चल दिए और जहां आज मेहंदीपुर बालाजी मंदिर स्थित है वहां पहुंच गए। उस समय यहाँ बहुत घना जंगल होता था और सभी जंगली जानवर यहाँ रहते थे। यह स्थान दो पहाड़ियों के बीच है। यहाँ पहुंचकर गणेशपुरी जी ने एक विचित्र लीला देखी कि एक ओर से हजारों जलते हुए दीपक चलते आ रहे थे, हाथी घोड़ों की आवाजें आ रही थीं और एक बड़ी फौज चली आ रही थी। उस फौज ने उस पहाड़ में स्थित श्री बालाजी हनुमान जी की मूर्ति की तीन बार गोल गोल घूमकर परिक्रमा की, फिर सिर झुकाकर प्रणाम किया और फौज के प्रधान ने नीचे उतरकर श्री बालाजी महाराज को दंडवत प्रणाम किया और वो जिस रास्ते से आए थे उसी रास्ते पर वापस चले गए। यह सब देखकर गणेशपुरी जी चकित रह गए। जब उन्हें ध्यान हुआ कि वह घने जंगल में आ गए हैं तब उन्हें कुछ डर सा लगा और वह वापस अपने गांव में आ गए। घर आकर जब वह वापस बिस्तर पर सोने के लिए गए तो उन्हें फिर तीन मूर्तियां दिखाई दी और आवाज आई कि उठो, मेरी सेवा का भार ग्रहण करो, मैं अपनी लीलाओं का विस्तार करूंगा। गणेशपुरी जी ने इसे मात्र स्वप्न समझकर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। फिर कुछ दिन बाद हनुमान जी ने गणेशपुरी जी को स्वयं दर्शन दिए और पूजा का आग्रह किया। तब गणेशपुरी जी दोबारा उस घने जंगल में उस मूर्ति के पास पहुंचे। वहां चारों तरफ घंटे और नगाड़े बजने की आवाजें आ रही थीं, किंतु दिखाई कुछ नहीं दे रहा था। इसके बाद गणेशपुरी जी ने यह सब बात गांव वालों को बताई और गांव वालों की सहायता से उस जंगल में साफ सफाई का कार्य किया और वहां पर हनुमान जी की पूजा अर्चना प्रारंभ की। दोस्तों, वही स्थान आज मेहंदीपुर बालाजी के नाम से विख्यात है। दोस्तों, यह थी मेहंदीपुर बालाजी की स्थापना की कथा। अब इस मंदिर से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों और रहस्यों के बारे में बात करते हैं। मेहंदीपुर बालाजी मंदिर का यह स्थान करौली तथा दौसा दो जिलों की सीमा पर है। यह स्थान आधा आधा दोनों जिलों में आता है और दो पहाड़ियों की घाटी में यह मंदिर स्थित है, इसलिए इसे घाटा मेहंदीपुर स्थान भी कहते हैं। मेहंदीपुर बालाजी मंदिर में सातों दिन भक्तजनों का तांता लगा रहता है, किंतु मंगलवार और शनिवार हनुमान जी के विशेष दिन हैं। यहाँ हजारों की संख्या में पूरी दुनिया से भक्तजन आते हैं। मेहंदीपुर बालाजी में हनुमान जी की मूर्ति को अलग से किसी कलाकार ने गढ़कर नहीं बनाया है, अपितु यह मूर्ति प्राकृतिक रूप से पर्वत में उभरी हुई है। इसी मूर्ति के चरणों में एक छोटी सी कुंडी है जिसका जल कभी समाप्त नहीं होता। इसका रहस्य यह है कि बालाजी की बाईं ओर छाती में एक छोटा सा छेद है जिससे एक बारीक जलधारा निरंतर बहती रहती है, जो पर्याप्त चोला चढ़ जाने के बाद भी बंद नहीं होती। कहते हैं कि यह बालाजी का पसीना है।
मेहंदीपुर बालाजी मंदिर में हनुमान बालाजी, श्री प्रेतराज सरकार तथा भैरव जी तीन देव विराजमान हैं। यहाँ श्री प्रेतराज सरकार तथा भैरव जी हनुमान बालाजी के सहायक देव के रूप में विराजमान हैं। यहाँ बालाजी को लड्डू, प्रेतराज जी को चावल और भैरव जी को उड़द का प्रसाद चढ़ाया जाता है। जिनके अंदर भी भूत प्रेत या कोई ऊपरी चक्कर हो तो वह प्रसाद खाते ही अजब गजब हरकतें करने लगता है। भैरव जी यहाँ कोतवाल के रूप में विराजमान हैं। भैरव जी दुष्ट आत्माओं को पकड़कर बालाजी के दरबार में प्रस्तुत करते हैं। बालाजी न्यायाधीश अथवा राजा के रूप में दंड सुनिश्चित करते हैं और श्री प्रेतराज जी बालाजी के महामंत्री के रूप में यहाँ विराजमान हैं, जो दुष्ट आत्माओं को दंड देते हैं। श्री प्रेतराज सरकार के विषय में पौराणिक कथा इस प्रकार है। श्री हनुमान जी ने जब लंका दहन किया था, उस समय ऋषि नीलासुर रावण की सेवा में लंका में ही रहते थे, जो बहुत बड़े मायावी थे तथा नीलासुर के पास सभी भूत प्रेत आदि सभी को वश में करने की शक्ति थी। लंका में आग लगती देखकर नीलासुर ने अपनी माया से उसे रोकने की चेष्टा की, किंतु अग्नि शांत होने की अपेक्षा अधिक प्रज्वलित होने लगी। हनुमान जी की यह अद्भुत लीला देखकर नीलासुर जान गए कि हनुमान जी कोई दिव्य देहधारी हैं। लंका दहन करके जब हनुमान जी अपनी पूंछ समुद्र में बुझाने गए, तब नीलासुर भी हनुमान जी के पीछे पीछे वहां पहुंच गए और उन्होंने हनुमान जी से कहा कि कृपया अपना परिचय मुझे दीजिए, कहीं आप साक्षात श्री विष्णु, ब्रह्मा अथवा शिव में से कोई एक तो नहीं है। हनुमान जी ने मुस्कुराकर उनकी ओर देखा और कहा, ऋषिवर, मैं न तो हरि हूं न ब्रह्मा, मैं तो श्री राम जी का सेवक हूं, जो स्वयं नारायण के अवतार हैं। उन्हीं की कृपा से लंका दहन के समय अग्नि भी मुझे कोई कष्ट नहीं दे सकी और आपकी मायावी शक्ति भी इस अग्नि को बुझा नहीं पा रही है। इस पर ऋषि नीलासुर ने श्री हनुमान जी से उन्हें भी श्री राम की शरण में ले जाने के लिए प्रार्थना की। तब हनुमान जी ने उन्हें आश्वासन दिया कि रावण वध के पश्चात वह श्री राम जी से उन्हें अवश्य मिलाएंगे। युद्ध में रावण के वध के पश्चात हनुमान जी ने ऋषि नीलासुर को भगवान श्री राम के दर्शन कराए। जब श्री राम जी ने सरयू गमन करने से पहले श्री हनुमान जी को धरा पर रहकर भक्तों का कल्याण करने का आदेश दिया, तब श्री हनुमान जी ने ऋषि नीलासुर को अपना महामंत्री घोषित करते हुए आकाशगामी सूक्ष्म शक्तियों पर आधिपत्य करने को कहा और उन्हें प्रेतराज सरकार की उपाधि से विभूषित किया। तब से ऋषि नीलासुर को प्रेतराज सरकार कहा जाता है। कलयुग में जब हनुमान जी ने श्री प्रेतराज सरकार को मेहंदीपुर में प्रकट होकर उनकी सहायता करने के लिए आग्रह किया, तब प्रेतराज सरकार ने हनुमान जी से यह शर्त रखी कि उनका स्थान हनुमान जी से ऊपर होना चाहिए और उनकी पूजा भी पहले होनी चाहिए। हनुमान जी ने यह उनकी शर्त स्वीकार की। तब प्रेतराज सरकार भी बालाजी मंदिर में बालाजी के सहायक के रूप में प्रकट हुए। आज आप देखेंगे कि मेहंदीपुर में प्रेतराज जी का स्थान हनुमान जी से ऊपर स्थित है और मंदिर में पहले श्री प्रेतराज जी की आरती होती है, उसके बाद हनुमान बालाजी की आरती होती है। श्री प्रेतराज सरकार का दरबार रोज दोपहर दो बजे से चार बजे तक लगता है। श्री हनुमान जी यहाँ बाल रूप में विद्यमान हैं, इसलिए इनको बालाजी कहा जाता है। बालाजी की मूर्ति के ठीक सामने श्री राम जी और माता सीता का मंदिर है, जहाँ निरंतर बालाजी श्री राम और माता सीता के दर्शन करते रहते हैं।
मेहंदीपुर बालाजी में मुख्य मंदिर के सामने ही तीन पहाड़ियां हैं। प्रत्येक पहाड़ी पर कई प्राचीन मंदिर बने हुए हैं। इनमें माता काली और भैरव का मंदिर अति प्राचीन एवं दर्शनीय है। मेहंदीपुर बालाजी में हनुमान जी की एक सौ इक्यावन फीट ऊंची एक विशाल प्रतिमा भी स्थापित है। बालाजी मंदिर के समीप ही मंदिर के प्रथम महंत श्री गणेशपुरी जी का समाधि स्थल है, जिसे समाधि वाले बाबा का मंदिर भी कहते हैं। बालाजी के दर्शन के पश्चात इनका दर्शन अवश्य करना चाहिए। समाधि वाले बाबा का भोग जलेबी से लगाया जाता है। बालाजी हनुमान जी को कलयुग का जागृत देव कहा जाता है और यहाँ आने पर बालाजी अपने सभी भक्तों के कष्ट दूर करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और प्राचीन एवं चमत्कारी मंदिर की स्थापना की कथा के साथ। धन्यवाद दोस्तों।